प्यारे बच्चों, Spark Educorp पर आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। टॉपिक चला हुआ है ऑलरेडी mensuration 3D। Last lecture में हमने डिस्कस किया था 3D में क्यूबॉइड को। I hope आप सभी ने वो लेक्चर देख लिया होगा। जिनसे वो लेक्चर स्किप हो गया है, मिस हो गया है, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उसे एक बार जरूर देखिएगा। तो आज का जो लेक्चर है वो फोकस्ड है क्यूब पर। विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए शुरू करते हैं। क्यूब की जो शेप होती है वो क्यूबॉइड से मिलती जुलती है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है कि इसमें जहां क्यूबॉइड में लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई डिफरेंट डिफरेंट थी, क्यूब में जो भी डायमेंशंस होंगी वो सेम होंगी। That means लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई इनकी लेंथ बराबर होगी। डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा होगा, ये एक क्यूब की शेप है। यहां पे length, breadth and height, length को अगर ए से रिप्रेजेंट किया जाए तो ब्रेथ भी ए होगी और हाइट भी ए होगी, यानी जो भी आयाम होंगे, जो भी डायमेंशंस होंगी, उनकी लेंथ बराबर होगी। जबकि in case of a cuboid, in case of a cuboid, घनाभ के केस में लेंथ, ब्रेथ और हाइट वो अलग-अलग दी गई थी। इसके एग्जाम्पल की बात करें तो आपने लूडो खेला है तो उसमें जो आप डाइस यूज करते हैं वो क्यूब शेप की होती है। ठीक है, वॉल्यूम की अगर बात की जाए, क्यूबॉइड में वॉल्यूम एल बी एच था, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, इसमें तीनों साइड्स को, तीनों डायमेंशंस को अगर आप मल्टीप्लाई कर दें तो वॉल्यूम यहां पे ए क्यूब हो जाएगा। कर्व्ड सरफेस एरिया की बात की जाए, कर्व्ड सरफेस एरिया क्यूबॉइड में आपको अच्छे से समझाया था कि टॉप और बॉटम वाले फेस को छोड़कर, टॉप और बॉटम वाले फेस को छोड़कर जो बाकी के बचे हुए फेसेस है उनके एरिया का सम कर्व्ड सरफेस एरिया होता है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। तो यहां टॉप और बॉटम को छोड़ दे तो चार फेस बचते हैं। ठीक है, चार फेस, और हर एक फेस, क्योंकि यहां पे डायमेंशंस तो बराबर है, लंबाई भी ए है, चौड़ाई भी है ए है और ऊंचाई भी ए है, तो ये एक स्क्वायर है। यहां पे जो छह फेस बनते हैं, छह के छह फेस एक स्क्वायर से बने हुए हैं। तो एक स्क्वायर का एरिया साइड का स्क्वायर होता है, भुजा का वर्ग होता है। तो एक फेस का एरिया ए स्क्वायर है, तो चार फेस का एरिया कितना हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर हो जाएगा।
बात की जाए अगर टोटल सरफेस एरिया की, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की, तो जो टॉप और बॉटम आपने खुला हुआ छोड़ा था in case of curved surface area, in case of वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, जो पोर्शन आपने छोड़ा था उस पोर्शन को भी आप अटैच कर दीजिए, टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा। That means जब टोटल सरफेस एरिया की बात की गई तो यहाँ जो छह के छह फेसेस है उन सभी के एरिया का सम टोटल सरफेस एरिया होगा। एक फेस का एरिया ए स्क्वायर है तो सिक्स फेसेस का एरिया कितना हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर। ये कुछ क्यूबॉइड से ही मिलता जुलता है, बस यहां पे एल बी एच तीनों की जो वैल्यू है वो सिंगल वेरिएबल से हमने रिप्लेस कर दी है, ए से रिप्लेस कर दी है। क्यूबॉइड में एक टर्म आई थी लॉन्गेस्ट डायगोनल या सिंपली डायगोनल। बात लॉन्गेस्ट डायगोनल बोले तो भी वही है और डायगोनल बोले तो भी वही है। क्यूब का डायगोनल, क्यूब के डायगोनल की अगर हम बात करें तो ये वो बिगेस्ट रॉड होगी जिस क्यूब में प्लेस की जा सकती है। ये जो आपको मेजेंटा लाइन आपको दिखाई दे रही है, पर्पल लाइन आपको दिखाई दे रही है, ये वो रॉड है, बिगेस्ट लेंथ की रॉड है जो कि इस क्यूब में प्लेस की जा सकती है। इसकी length in case of a cuboid, length क्या था, under root L square plus B square plus H square. L B और एच की जगह अगर आप ए प्लेस कर दोगे तो लॉन्गेस्ट डायगोनल की जो वैल्यू हो जाएगी, लेंथ होगी, एल बी एच की जगह अगर आप ए रख देंगे तो ये कितना हो जाएगा, three times of A square, that means root three times of A. तो ये बेसिक प्रॉपर्टीज है, बेसिक रिजल्ट्स है प्यारे बच्चों, ये आपको टिप्स पर होने चाहिए, जरूरी है। इन्हीं पर बेस्ड आज के क्वेश्चंस पर चलते हैं। ज्यादा और कोई बड़ी चीज नहीं है, बहुत सारा आपको याद नहीं करना है, ये बेसिक गिने चुने तीन फॉर्मूले हैं, चार फॉर्मूले, इन्हें याद रखिएगा, टिप्स पे रखिएगा, क्वेश्चंस काफी आसान रहेंगे। Have a look, आज का पहला क्वेश्चन रीड करो। सो गाइज क्या कहता है आज का पहला question? Three cubes of iron whose edges are 6 centimeter, 8 centimeter and 10 centimeter respectively are melted and formed into a single cube. तीन क्यूब्स हैं, उनकी साइड्स आपको दे रखी है 6, 8 एंड 10 सेंटीमीटर दे रखी है। एजेस, एजेस की बात करें, साइड की बात करें, लेंथ की बात करें, बात एक ही, क्योंकि क्यूब में जो डायमेंशंस होंगी चाहे वो लेंथ, ब्रेथ और हाइट, तीनों की तीनों की वैल्यू सेम रहेगी। तो तीन आयरन क्यूब्स दे रखी है और उनकी साइड्स दे रखी है 6, 8 एंड 10 सेंटीमीटर, उनको पिघलाया गया और एक सिंगल क्यूब बनाया गया। तो पूछा गया जो नया क्यूब बना है उसका एज की वैल्यू क्या होगी।
प्यारे बच्चों यहाँ पे वॉल्यूम चेंज नहीं होगा, तीनों क्यूब को मिला के, तीनों छोटे क्यूब्स को मिला के एक बड़ा क्यूब बनाया गया है, तो तीनों के वॉल्यूम को आप जोड़ दीजिए तो वो बड़े जो बड़ा क्यूब बन रहा है उसके वॉल्यूम के बराबर होगा। तो जो नया क्यूब बना उसका वॉल्यूम इन तीनों के वॉल्यूम का सम होगा। जब एज आपको 6 दी है तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा 216। दूसरे का एज 8 है तो इसका क्यूब कर दीजिए कितना हो गया 512। तीसरे जो क्यूब है उसकी साइड 10 है तो उसका क्यूब कर दीजिए कितना हो गया 1000। तो जो नेट वॉल्यूम होगा वो कितना हो जाएगा 1728, कितना हो जाएगा 1728। और ये किसके बराबर होगा, ए क्यूब के बराबर होगा। तो यहां से इसकी लेंथ निकल के आ जाएगी, इसका जो एज है बेटा क्यूब कर दीजिए 1728 क्यूब होता है किसका होता है 12 का, 12 का। तो इधर लेके जाएंगे तो क्यूब रूट हो जाएगा, तो यहाँ पे ए की वैल्यू आ चुकी है 12। That means जो नया क्यूब बनेगा उसके एज की लेंथ होगी 12 centimetre. Option A will be the right answer. Is that clear? Okay, next one, have a look, पढ़िए क्या कह रहा है। बोला the diagonal of a cube is under root 192 centimetre, its volume will be. प्यारे बच्चों अभी बताया लॉन्गेस्ट डायगोनल की बात करें या डायगोनल की बात करें, डायगोनल की लेंथ अभी बताया था किसके बराबर, तो रूट थ्री टाइम्स ऑफ ए, किसके बराबर दिया है 192। आप देखें तो ए के मल्टीपल में रूट थ्री होना चाहिए, तो कोशिश करो अगर आपको एज पता चल जाए या लेंथ पता चल जाए साइड की तो उसका वॉल्यूम भी निकाल सकते। वॉल्यूम क्या होगा ए क्यूब, तो ए की रिक्वायरमेंट होगी। तो कोशिश करो कि इस वाली टर्म को, इस वाले नंबर को रूट थ्री के मल्टीपल में ब्रेक करो। इसे आप लिख सकते हैं तीन छींग अठारह और तीन चौक बारह, ठीक है। चौसठ को बाहर ले आए तो कितना बनेगा एट रूट थ्री। बेटा रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया तो ए की वैल्यू कितनी आई एट। वॉल्यूम पूछा है क्या होता है ए क्यूब, आठ का क्यूब कर दीजिए कितना हो जाएगा 512 सेंटीमीटर स्क्वायर। इन सेंटीमीटर क्यूब पूछा है तो वॉल्यूम कितना होगा 512 सेंटीमीटर स्क्वायर। इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट वन पे, have a look, question read करो। Area of the floor of a cubical room is 48 square meter. The length of the longest rod that can be kept in the room. 2017 का टीयर 2 का क्वेश्चन है ये, टीयर 2 2017। देख लो कितना बेसिक क्वेश्चन बनता है।
क्यूब और क्यूबॉइड पर बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं बनते। हाँ, क्वेश्चन मुश्किल तो नहीं बनते, लेकिन कई बार क्या होता है, जो आपका मोडस ऑपरेंडी है, काम करने का जो तरीका, सॉल्व करने का जो तरीका है, उसकी कैलकुलेशन को बड़ा बना देता है। वो बस क्या करता है, स्टेटमेंट को थोड़ा सा बड़ा देता है। जो एग्जामिनर होता है स्टेटमेंट को थोड़ा सा बड़ा करके दे देगा। बच्चा सोचता है यार क्वेश्चंस बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, कैलकुलेशन को लेंदी लेके चला जाता है, बट ऐसा नहीं है। कंसेप्ट बेस्ड अगर आप क्वेश्चंस को करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लेंगे, एक दो सेकंड एक्स्ट्रा लेंगे, समझ के करेंगे तो क्वेश्चंस काफी जल्दी निपटने वाले हैं। देख लीजिए कैसे क्वेश्चन में कहा गया, area of the floor of a cubical room, एक घन के आकार का कमरा, यानी कि जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब बराबर है। फर्श का एरिया दे दिया 48 स्क्वायर मीटर, 48 स्क्वायर मीटर फर्श का एरिया दे दिया। इसका मतलब यहाँ पे छह फेस है, छह फेस में से किसी एक का भी एरिया दे दे, तो यहाँ पे फर्श का एरिया दे दिया 48 square metre. The length of the longest rod that can be kept in the room is, अगर आपको इसका एज पता चल जाए तो लॉन्गेस्ट रॉड की वैल्यू लेंथ आप निकाल सकते हो किसके बराबर होगी, root three times of A. Longest diagonal किसके बराबर होगा, root three times of A. तो आपका जो फोकस होना चाहिए वो ए की वैल्यू कैलकुलेट करने पे होना चाहिए। अब जो फर्श है, जो फर्श है कमरे का, वो एक स्क्वायर की शेप में है, that means A square की वैल्यू आपको दे रखी कितना, 48 स्क्वायर मीटर। यहां से ए की वैल्यू आप निकाल लीजिए, आप इसे क्या कह सकते हैं, 16 गुना तीन कह सकते हैं। रूट आप चढ़ाएंगे तो भाई कितना बन जाएगा, ये फोर रूट थ्री हो जाएगा। ए की वैल्यू रख दीजिए तो root three, four into four root three, four root three into root three, तो भाई कितना हो गया, रूट थ्री रूट थ्री, तीन गुना चार कितना बनेगा, बारह मीटर। तो इस कमरे में जो लॉन्गेस्ट रॉड प्लेस की जा सकती है वो कितनी होगी, ट्वेल्व मीटर की होगी। फाइन, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला गया they three solid iron cubes of edge four centimetre, five centimetre and six centimetre are melted together to make a new cube. ये क्वेश्चन भी भाई आपका टी टीयर टू 2017 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन सॉल्व करने में बहुत से बच्चों ने जब जब फीडबैक दिया था तो ये बोला था कि सर कैलकुलेटिव था 2017। ये 2017 उस पेपर का क्वेश्चन है जिसे सीजीएल मेंस का सबसे डिफिकल्ट जो सेशन था माना गया था 2017। इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, बस कहीं ना कहीं जो आपके तरीके थे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के वो लेंदी हो गए थे प्यारे बच्चों। चलो देखिएगा इसमें क्या कह रहा है। चार क्यूब्स को जिनकी एज की लेंथ दी है फोर, फाइव एंड सिक्स सेंटीमीटर, इन्हें पिघलाया गया और बोला गया ड्यू टू इम्प्रॉपर हैंडलिंग, जो प्रक्रिया थी कहीं ना कहीं वो सही नहीं थी, जिसकी वजह से 62 centimetre cube of the metal lost.
इतने मटेरियल का नुकसान हो गया। The area in centimetre square of the whole surface of the newly formed cube, इसके, इसकी जो ये लॉस्ट हुआ है, जो ये मटेरियल लॉस्ट हुआ है, इसके लॉस होने के बाद एक क्यूब बन के आया, एक क्यूब बन के आया, उस क्यूब का आपसे total surface area, surface area, जब आपसे, जब वो कर्व्ड सरफेस एरिया मेंशन नहीं करता, सिर्फ सरफेस एरिया मेंशन करता है विदाउट प्रेजेंस ऑफ कर्व्ड, आप इसे क्या लेके चलेंगे, टोटल सरफेस एरिया की ही वो बात कर रहा है। प्यारे बच्चों, आपको जरूरत किसकी है, एक ही जरूरत है। यहां अगर तीनों का वॉल्यूम 4 है तो इसका जो क्यूब होगा, वॉल्यूम होगा, वो कितना होगा, 64। 5 का कितना बनेगा भाई, 125, और 6 का कितना बनेगा, 216। अगर हम इन्हें ऐड कर दें, इनमें से जो 62 है वो तो लॉस ही हो जाएगा, 62 लॉस हो जाएगा, तो यहां से 2 घटा दो तो 2 इसमें जोड़ देना, ये कितना बना 8 5 13, तो ये कितना बनेगा 343। इस पूरे में से अगर आप 62 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा 343, यानी कि 62 सेंटीमीटर क्यूब लॉस होने के बाद भी 343 सेंटीमीटर क्यूब अभी भी मटेरियल बचा हुआ है, और ये देगा आपको नए क्यूब का वॉल्यूम। तो यहां से ए की वैल्यू आपको मिल गई 7, क्यूब रूट कर दीजिए, 343 तो क्यूब होता है 7 का, तो ए की वैल्यू आपके पास आ गई 7। आपसे पूछा है find the whole surface area, whole word use किया है, बहुत बढ़िया, यहां पे होल वर्ड यूज किया है, that means total surface area की बात कर रहा है। अब जैसे ही आपको दिखा ए की वैल्यू 7 है तो टोटल सरफेस एरिया ऑप्शन से देख के नहीं कर सकते, कुछ बच्चे टिक कर चुके होंगे, जैसे ही 7 दिखा ए का क्यूब करना शुरू कर दिया, भाई यहाँ पे वॉल्यूम नहीं पूछा है, तो अगर आप 343 टिक करते हो, क्लिक करते हो तो वो गलत होगा। ऑप्शन पे नजर जाती है, 7 दिखा, 7 का क्यूब कर दिया, 343 क्यों कर रहा है भाई, क्या उसने वॉल्यूम पूछा है? वॉल्यूम तो पूछा ही नहीं है, उसने पूछा क्या total surface area. Total surface area होता क्या है, 6 टाइम्स ऑफ ए स्क्वायर, 7 का स्क्वायर करेंगे तो 6 गुना में 49, 50 गुना 6 306 घटा दीजिए तो कितना आएगा दो सौ चौरानवे, two ninety four centimetre square, two ninety four centimetre square. Is that clear? Okay, गलती नहीं करनी जल्दबाजी में। आपने देखा क्वेश्चन बेसिक है, जैसे ही आपको साइड मिली सीधा नजर घुमाते ऑप्शंस पे, या बहुत जल्दबाजी करते। आप क्वेश्चन को सॉल्व करने में मैं कहता हूं सिर्फ अगर एक सेकंड या दो सेकंड एक्स्ट्रा लेंगे तो आपको रिपीट नहीं करना पड़ेगा, क्रॉस वेरीफाई नहीं करना पड़ेगा। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको इतना टाइम मिलता है। क्वेश्चंस को आप अगर आराम से भी करें, आराम से करने का मतलब मैं यहाँ सुस्त होने की बात नहीं कह रहा हूं, थोड़ा सा पेशेंस रख के करेंगे तो सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत आराम से बनेंगे, ठीक है। जल्दबाजी में आपको कई बार क्या होता है, क्रॉस वेरिफिकेशन ज्यादा करना पड़ जाता है, जिसकी वजह से आपके टाइम का लॉस होता है। ओके गाइज, चलिए next one have a look, क्या कह रहा है, The volume of a cuboid is twice to the volume of a cube. एक घनाभ का आयतन एक घन के आयतन का दोगुना है। If the dimensions of cuboid, cuboid की डायमेंशंस दे रखी है 9, 8 और 6 centimetre, then find the total surface area of the cube. Dimension आपको क्यूबॉइड की दे रखी है, सरफेस एरिया आपसे क्यूब का पूछा हुआ है। टीयर 1 2016 का ये क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। यहां पे जो वॉल्यूम निकल के आएगा, इस डायमेंशन की अगर हम बात करें 9 गुना में 8 गुना में 6, ये तो वॉल्यूम हो गया किसका, क्यूबॉइड का। क्यूबॉइड के वॉल्यूम का हाफ क्यूब का वॉल्यूम है। आप उल्टा पढ़िए, वो कह रहा है क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्यूब का डबल है, क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्यूब का डबल है। और अगर मैं क्यूब की बात करूं तो हम कह सकते हैं क्यूब का वॉल्यूम क्यूबॉइड का हाफ हो गया। तो इसका जैसे ही हम हाफ करेंगे तो वॉल्यूम मिलेगा हमें क्यूब का। That means यहां से अगर हम जो ए की वैल्यू निकालेंगे वो क्यूब की एज होगी। 2 से कैंसिल हो गया 3 पे, क्यूब रूट कर दीजिए, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस का क्यूब रूट कितना होगा 3, 8 का क्यूब रूट कितना होगा 2। तो यहां से एज आपको मिल चुका है 6 सेंटीमीटर। आपसे पूछा total surface area, total surface area किसके बराबर होगा भाई, सिक्स ए स्क्वायर, छह ए स्क्वायर, छह गुना छह का स्क्वायर करेंगे तो ये छह का क्यूब नहीं हो गया, छह का क्यूब कितना होता है 216 होता है, 216 सेंटीमीटर स्क्वायर। कोई डाउट? बेसिक क्वेश्चन बनता है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, आसानी से बना लोगे। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हैव ए लुक। बोला if the sum of three dimensions, three dimensions किसकी बात कर रहा है, थ्री डायमेंशन की बात कर रहा है। अगर सिंगल डायमेंशन की बात होती तो क्यूब की बात होती, यहाँ पे थ्री डायमेंशन की बात है, that means ये क्यूबॉइड की बात कर रहा है, that means length, breadth और हाइट की बात की गई है। And the total surface area of a rectangular box are, यहां पे तीनों डायमेंशन का सम आपको दे रखा है 12 सेंटीमीटर और total surface area of rectangular box, rectangular box that means cuboid की बात कर रही है, सेंटीमीटर स्क्वायर है, सेंटीमीटर टू मत पढ़ लेना, ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है, वर्ग सेंटीमीटर है respectively. Then the maximum length of the stick that can be placed inside the box, cuboid पे आ गया है। लास्ट टाइम भी मैंने आपसे कहा था क्यूब और क्यूबॉइड के मिक्स्ड क्वेश्चन करेंगे, तो अब से पहले जो क्वेश्चन थे वो क्यूब से रिलेटेड थे, अब जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें क्यूब भी आएगा और क्यूबॉइड भी आएगा। ये क्वेश्चन क्यूबॉइड पे बना है। क्यूबॉइड जो मैक्सिमम लेंथ की जो स्टिक होगी वो रखने के लिए हमें लॉन्गेस्ट डायगोनल की बात की जा रही है। फॉर्मूला क्या होता है, L square plus B square plus H square.
यही होता है। तो हम स्पेशली एल, बी और एच इन तीनों डायमेंशंस की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए, जो कि हमें नहीं दी, हमें सिर्फ सम दिया है और टोटल सरफेस एरिया दिया है, यानी कि L plus B plus H की वैल्यू आपको दी है 12। आप इसका दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर करने पे बनेगा क्या, L square plus B square plus H square plus में twice of L B plus B H plus H L. ये एल्जेब्रिक आइडेंटिटी आपको याद होनी चाहिए, एल्जेब्रा में आपको सिखाया था बहुत अच्छे से। इसकी वैल्यू आपको दी हुई है, इसकी वैल्यू आपको दी हुई है, बोला गया है टोटल सरफेस एरिया 94। देखो twice of L B plus B H plus H L, यही तो टोटल सरफेस एरिया होता है। किसके बाद ये 94, 94 इधर ले जाके घटा देंगे तो यहां से आपको L square plus B square plus H square की वैल्यू मिल चुकी है। 94 घटा दीजिए, कितना आ गया 50। हमें L square plus B square plus H square नहीं चाहिए, लॉन्गेस्ट डायगोनल पूछा है ना, तो वो होता है क्या, इन तीनों के स्क्वायर के सम का रूट होता है। तो भाई दोनों तरफ रूट कर दो, दोनों तरफ रूट कर दो। आप इसे क्या कह सकते हैं, 25 गुना 2, 25 का रूट कितना होगा 5, तो लेंथ कितनी आ जाएगी five root two centimetre, five root two centimetre. हो सकता है आपको डायरेक्ट फॉर्मूले पे क्वेश्चन ना पूछे, ड्राइव्ड करना पड़ सकता है, थोड़ी बहुत इस तरह की ड्राइव्ड वैल्यूज निकालनी पड़ सकती है, ड्राइव्ड फॉर्मूले का यूज करना पड़ सकता है। बेसिक क्वेश्चन है, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। 2016 का टीयर 1 का क्वेश्चन है। चलो फिर अगला क्वेश्चन बनाओ, नेक्स्ट वन। देखो क्या कह रहा है, a solid has 12 vertices and 30 edges, how many faces does it have. ऐसा क्वेश्चन अभी तक SSC में सिर्फ एक ही बार पूछा गया है। ये 2012 में सीएचएसएल में क्वेश्चन पूछा है, इसका मतलब ये नहीं कि रिपीट नहीं हो सकता, इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और ये क्वेश्चन है यूलर्स फॉर्मूला बेस्ड। एक्चुअली कोई भी आप इसे बोल सकते हैं पॉलीहेड्रन। पॉलीहेड्रन होता क्या है प्यारे बच्चों, आपका क्यूब है, क्यूबॉइड है, ये भी पॉलीहेड्रन है, यानी कि जहां पर कोई two dimension figure edge to edge connect कर दी जाए, ट्रायंगल को जोड़ते चले जाइए, ट्रायंगल को जोड़ते चले जाइए पिरामिड बनेगा, ठीक है। आप स्क्वायर को जोड़ते चले जाइए, आपका क्या बनेगा, क्यूब बनेगा। रेक्टेंगल को जोड़ेंगे तो क्यूबॉइड बनेगा। इस तरह बहुत सारी फिगर्स बन सकती है जो टेट्राहेड्रन के, पॉलीहेड्रन के अंडर आती है। टेट्राहेड्रन भी क्या है, पॉलीहेड्रन है, पॉलीहेड्रन के अंडर आती है। तो यूलर्स का एक फॉर्मूला है, यहां पे तीन चीजें यूज में आती है, वर्टिसेस, फेस और एज, ये एक इक्वेशन है, vertices, faces and edges. Last class में मैंने आपको समझाया था, लास्ट क्लास में क्यूबॉइड के केस में मैंने आपको समझाया था, चाहे क्यूबॉइड है या क्यूब है, क्यूबॉइड के केस में बच्चों वर्टिसेस, फेस और एज, इन तीनों की वैल्यू मैंने आपको with the help of an example आपको समझाई थी। एजेस कितने होते हैं क्यूबॉइड के केस में और क्यूब के केस में? 12। फेसेस कितने होते हैं, एजेस कितने होते हैं, कितने होते हैं? 12। फेसेस कितने होते हैं? 6। वर्टिसेस कितने होते हैं? 8। ये इक्वेशन पॉलीहेड्रन के लिए ट्रू होगी। इस केस में यहां पे a solid has 12 vertices, vertices कितना दिया? 12, एजेस कितना दिया? 30। आपसे पूछ लिया फेसेस कितने होंगे, तो फेसेस की वैल्यू निकाल लो भाई, 12 और 30, इनका डिफरेंस कितना है? 18, नेगेटिव 18 जाके जुड़ जाएगा, तो फेसेस कितने हो जाएंगे? 20। तो ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, हालांकि अभी तक इस पर सिर्फ एक ही बार क्वेश्चन बना है, लेकिन बन सकता है, तो इंपॉर्टेंट है। Vertices plus face minus edges किसके बराबर होगा? 2 के बराबर होगा। पॉलीहेड्रॉन के लिए ये ट्रू होगा। ओके प्यारे बच्चों, तो इसका आंसर कितना होगा? 20। कितने फेसेस होंगे? 20। Is that clear? 2016 में पूछा, दो बार रिपीट हुआ ये, 2016 में भी पूछा है और 2012 में भी पूछा है, सीएचएसएल में पूछा हुआ है। ओके चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोला गया, अच्छा यहाँ पे इस क्वेश्चन में यहाँ ये थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग है, इसकी, इसका कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। ओके, इसका कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। अच्छा इस क्वेश्चन में यहाँ पे जो ये 60 दे रखा है, यहाँ पर इसका कोई मतलब नहीं है, ये मिसप्रिंटिंग है, ठीक है, हिंदी में सही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Two centimetre of rain has fallen on a square kilometre of land. एक वर्ग किलोमीटर भूमि पर दो सेंटीमीटर की बारिश हुई है। Assuming that 50% of the raindrops could have been collected and contained in a pool having 100 meter into 10 meter base. जो बरसात हुई उसकी 50% बूंदें इकट्ठा करके एक पूल में डाल दी गई और पूल का जो आधार दिया है वो 100 मीटर गुना 10 मीटर का दिया है। By what level would the water level in the pool have increased? जो पूल में पानी का जो स्तर है, जो लेवल है, वो कितनी ऊंचाई तक उठेगा? ये क्वेश्चन 2016 टीयर 2 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। टीयर 2 2016 बेहतरीन क्वेश्चन है, समझने का फेर है, लोग इसे बड़ा करके आए लेकिन क्वेश्चन छोटा सा है। समझना प्यारे बच्चों, क्वेश्चन छोटा सा ही है लेकिन डायग्राम की हेल्प से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। सपोज ये एक जमीन का टुकड़ा है, बोला गया स्क्वायर किलोमीटर ऑफ लैंड। यहां स्क्वायर किलोमीटर की बात करें, देखो ऑप्शंस हम देखें तो किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर सब दिया है, क्योंकि जो बारिश है वो सेंटीमीटर में दी है, तो हम एक काम करते हैं और वहां पे जो डायमेंशन है वो 100 मीटर इंटू 10 मीटर, तो एक काम करते हैं किलोमीटर, यहां लंबाई एक किलोमीटर that means 1000 metre, चौड़ाई भी एक किलोमीटर that means 1000 metre. एक भूमि का टुकड़ा है जिसका क्षेत्रफल 1 स्क्वायर किलोमीटर that means एक किलोमीटर लंबाई है और एक किलोमीटर चौड़ाई है। इसकी ऊंचाई, क्योंकि जो बारिश हुई है इसमें 2 सेंटीमीटर की हुई है, ये जो ऊंचाई है ये 2 सेंटीमीटर की है, तो आप इसे भी मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए टू बाई हंड्रेड। तो ये एक क्यूबॉइड की शेप में बन गया। नीचे क्या स्क्वायर है, जो हाइट है वो बारिश की, जो हाइट है वो क्या हो, इस पर पड़ने वाली बारिश की मात्रा है। यहां पे बारिश पड़ी है, उसकी हाइट दी हुई है कितनी, 2 सेंटीमीटर। इस पे जो पानी गिरा उस पानी का 50%, उस पानी का, उस वाटर का 50% एक पूल में इकट्ठा किया गया, एक पूल में इकट्ठा किया गया। जो पूल है, जो पूल है इस तरह से रहा होगा, पूल कुछ इस तरह से रहा होगा। इसका जो बेस है वो 100 मीटर उसकी लेंथ है, 10 मीटर उसकी ब्रेथ है। पूछा है कि जो इसमें पानी डाला गया, इस वन स्क्वायर किलोमीटर एरिया पे जो दो सेंटीमीटर की बारिश हुई उसका 50 परसेंट इस पूल में पानी डाल दिया गया। अब ये पूल भी तो क्या है, क्यूबॉइड की शेप है, जहां लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई की बात है। सपोज यहां तक पानी भर गया तो ये जो हाइट है, ये जो लेवल है, ये आपसे पूछा है। प्यारे बच्चों, यहां से जो पानी इकट्ठा हुआ उसका वॉल्यूम इस क्यूबॉइड के वॉल्यूम के बराबर होगा, लेकिन उसका पूरा नहीं, उसका हाफ इकट्ठा करके इसमें डाला गया, तो जो पानी यहां से इकट्ठा करके इसमें डाला गया उन दोनों का वॉल्यूम सेम होगा। और यहां का वॉल्यूम और यहां का वॉल्यूम क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्यूबॉइड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहां पर गिरने वाला पानी, चलो यहां पे इसे सॉल्व करते हैं। समझना भाई, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। इस क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होगा, लेंथ थाउजेंड, ब्रेथ थाउजेंड, हाइट कितना टू अपॉन हंड्रेड। चलिए करते कैलकुलेट, थाउजेंड थाउजेंड टू बाई हंड्रेड, ये तो हो गया टोटल इस पे गिरने वाला पानी, लेकिन ये पूरा नहीं लेना, इसका हाफ लेना है। इस पूरे पानी की मात्रा का हाफ लेके इस पूल में डाला गया। अब पूल का जो वॉल्यूम होगा इस पानी के वॉल्यूम के बराबर होगा। सपोज ये कितना है, हंड्रेड इंटू टेन, और इसकी हाइट हमने मान ली एच। बस आपको यही कैलकुलेट करना है। बस क्या, अब तो आगे काटा पीटी मचानी है। दो से दो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल। तो यहां से हाइट आ चुकी है कितना, टेन, क्योंकि जो आपने सारी डायमेंशन थी वो तो सेंटीमीटर में कैलकुलेट की है, मीटर में ये सेंटीमीटर है, किसमें कैलकुलेट किया है, मीटर में कैलकुलेट किया है। ओके, काटा पीटी मचाने के बाद यहां क्या बचा, सिर्फ टेन बचा, तो हाइट की वैल्यू आ चुकी है टेन। जो सारी डायमेंशन है वो तो हमने मीटर में कैलकुलेट किए, that means pool में जो पानी का जो लेवल है, पानी का जो स्तर है वो कितना उठेगा, टेन मीटर। बेटा ध्यान रखना, ऑप्शंस को थोड़ा ध्यान से देखना, टेन सेंटीमीटर भी और टेन मीटर भी है, गलती मत कर देना। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Have a look, क्या बोला गया, पढ़ो जरा, क्या कह रहे हैं। The rain water from a roof 22 metre into 20 metre drains Into a cylindrical vessel having diameter of 2 meter and height 3.5 meter. वहां पे एक पूल में इकट्ठा किया गया था, यहां पे एक छत से जिसका आयाम दे रखी, जिसकी डायमेंशंस दे रखी है 22 गुना 20, उसके पानी को सिलेंड्रिकल वेसल में इकट्ठा किया गया। सिलेंड्रिकल वेसल की डायमेंशंस दे रखी, डायमीटर 2 मीटर है और हाइट तीन पॉइंट तीन, थ्री पॉइंट फाइव मीटर है। तो पूछा गया if the vessel is just full, जो सिलेंड्रिकल वेसल है वो पूरा पूरी तरह से भर गया है, तो जो रेनफॉल हुआ है वो कितनी हाइट का हुआ है, that means कितने सेंटीमीटर की बारिश हुई है। तो जो छत पर पड़ने वाला पानी है वो क्यूबॉइड जो छत है, अगर उस पर पानी को हम डाल दे, ठीक है, तो जो शेप बनेगी वो क्यूबॉइडल शेप बनेगी, उसका वॉल्यूम कितना होगा, बेस कितना 22 इंटू ट्वेंटी, ये तो क्या है बेस का एरिया आ गया, इंटू हाइट, हाइट मैंने कह दी एच, ये बारिश हुई है हाइट एच, एच सेंटीमीटर की बारिश हुई है। ये वॉल्यूम और सिलिंड्रिकल वेसल का वॉल्यूम सेम होगा। सिलिंड्रिकल वेसल बेटा वॉल्यूम क्या होता है, pi r square h, pi r बाईस बटे सात, आर स्क्वायर, यहां पे डायमीटर आपको दो दिया है तो रेडियस कितनी होगी एक, एक का स्क्वायर एक हो गया, हाइट कितनी दी है 3.5, कैलकुलेट कर लो भाई, 22 से 22 कैंसिल, 7 से 0.5 पे कैंसिल हो गया, ठीक है। एच की वैल्यू निकाल लो, एच की वैल्यू कितनी आ गई 0.5 बाई ट्वेंटी, या आप कह सकते हो पांच बटे दो सौ, पांच बटे दो सौ। लेकिन जो ये वैल्यू निकल के किस में आएगी, ये वैल्यू तो निकल के भाई मीटर में आएगी, क्योंकि 22 गुना 20 मीटर है, जबकि ऑप्शन, जबकि क्वेश्चन में पूछा क्या है रेनफॉल इन सेंटीमीटर, तो इस मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए कितने से मल्टीप्लाई कर दे, 100 से, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो कितना आएगा 2.5 centimetre. Option B will be the right answer. Is that clear? Okay, चलो फिर अगला क्वेश्चन देखा जाए। बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस में से ये 2016 टीयर 2 का ये क्वेश्चन है। पढ़ो और रिप्लाई करो अपने आंसर्स, देखें क्या कह रहा है। If 64 buckets of water are removed from a cubical shaped water tank completely filled with water, एक क्यूबिकल शेप्ड वाटर टैंक है जो पूरी तरह पानी से भरा हुआ है, अगर उसमें से 64 बाल्टी पानी निकाल लो, 64 बाल्टी पानी निकालने के बाद भी इस टैंक में इसकी कैपेसिटी का एक तिहाई भाग बच जाता है। दो पार्ट निकल गई, 64 बाल्टी पानी निकालने पर दो पार्ट निकल चुके हैं, बचा कितना, एक पार्ट बचा है। तीन में से दो पार्ट निकल गए, एक पार्ट बचा। The length of side of the tank is 1.2 metre, क्योंकि ये क्यूबिकल शेप में है तो हर जो एज होगी उसकी लेंथ 1.2 मीटर होगी। Assuming that all buckets are of the same measure, सभी बाल्टियों की जो धारिता है, जो क्षमता है, वो सभी की समान है। Then the volume of the water contained by each bucket is, तो प्रत्येक बाल्टी में आने वाले पानी का आयतन ज्ञात करना है। भाई क्यूबिकल शेप है तो वॉल्यूम क्या होगा, साइड का क्यूब, साइड का क्यूब, क्योंकि यहां पे ये मीटर डेसिमल में दे रखा है तो हम इसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो 1.2 मीटर 120 सेंटीमीटर के बराबर होगा। इसका क्यूब कर दीजिए क्योंकि ये तो एज है, इसका क्यूब करेंगे, ये किसका क्यूब हो गया, इस टैंक का वॉल्यूम हो गया, इस टैंक का वॉल्यूम हो गया। लेकिन जैसे ही चौसठ बाल्टी आपने निकाली, इस वॉल्यूम का एक बटे तीन पार्ट बचा, इसका मतलब ये जो वॉल्यूम है इसका दो बटे तीन भाग बाहर जा चुका है। कितनी बाल्टियों में बाहर जा चुका है, चौसठ बाल्टियों में बाहर जा चुका है। पूरे वॉल्यूम का दो बटे तीन भाग, पूरे आयतन का दो बटे तीन भाग बाहर चला गया, वो किसके बराबर है, 64 बकेट्स के बराबर है। एक बाल्टी के वॉल्यूम की अगर हम बात करें, काटा पेटी मचाओ भाई, आठ से आठ, आठ से पंद्रह, ठीक है, आठ से पंद्रह, तीन से चालीस, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस गुना चार नौ सौ, नौ हजार, कितना आया आठ हजार, कितना आया आठ हजार सेंटीमीटर क्यूब आ रहा है, आठ हजार सेंटीमीटर क्यूब आ रहा है। किसका, एक बकेट का वॉल्यूम, एक बकेट का वॉल्यूम 8000 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर आ रहा है, क्योंकि हमने मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया है। लेकिन जो वॉल्यूम पूछा है वो किसमें पूछा है, वो पूछा है लीटर में, क्योंकि यहां पे आपको जीरो दिखाई नहीं दे रही है और यहां पे मेंशन कर रखा है इन लीटर्स। अब आपने तो कैलकुलेशन किसमें की, सेंटीमीटर क्यूब में। लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था 1000 सेंटीमीटर क्यूब एक लीटर के बराबर होता है, तो 18000 सेंटीमीटर क्यूब 18 लीटर के बराबर होगा। बोल दो हाँ, अरे बोल दो हाँ, यही तो होगा। तो घबराना नहीं है, रिलेशन कन्वर्जन आपको आना चाहिए। 1000 सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू एक लीटर के बराबर होती है, तो 18000 सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू 18 लीटर के बराबर होगी। समझ आया या नहीं, कमेंट करके बता दो, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आज के सारे क्वेश्चंस आपको पसंद आए होंगे, समझ भी आए होंगे। तो लाइक तो बनता है और शेयर भी बनता है, मुझे कहने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। चलिए आज की मुलाकात में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली क्लास में, अगले लेक्चर में मिलेंगे हम नए टॉपिक थ्री डी में सिलेंडर के साथ। Okay guys, thank you so much.